नमस्कार, मैं हूं मनोज सैनी। aaj ka mudda में आपका स्वागत है। aaj ka mudda है रण में राजा। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले देख लेते कि आखिर aaj ka mudda है क्या।
अभी घोषणा तो नहीं हुई है, लेकिन मुझसे मुझे बताया जाता है कि मुझे चुनाव लड़ना है।
मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह के इस बयान ने साफ कर दिया है कि वो 24 के रण में उतरने को तैयार हैं। लंबे वक्त से कयास लगाए जा रहे थे कांग्रेस लोकसभा की जंग में दिग्गजों को उतारने की तैयारी में है। अब दिग्विजय सिंह ने साफ कर दिया है कि 24 की महाभारत में ये महारथी कांग्रेस का झंडा बुलंद करने उतर रहा है। हालांकि वो पहले लोकसभा की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने अपना राज्यसभा सांसद होने का हवाला भी दिया था। साथ ही ये भी कहा था कि अगर पार्टी कहेगी तो चुनाव लड़ूंगा, तो पार्टी की तरफ से इशारा हो चुका है। अब राजा रण में उतरने को तैयार हैं। राजगढ़ में उन्होंने अपने ही अंदाज में इस बात का ऐलान किया।
अभी घोषणा तो नहीं हुई है, लेकिन मुझसे मुझे बताया जाता है कि मुझे चुनाव लड़ना है। अब आप लोग हाँ, ये चुनाव, ये चुनाव दिग्विजय सिंह के बस का नहीं है। मैं 77 साल का हो चुका हूँ। ये चुनाव नौजवानों को लड़ना है, ये चुनाव आप लोगों को लड़ना है। गांव-गांव में, शहर-शहर में, मोहल्ले में, कस्बे में आपको चुनाव लड़ना है।
कांग्रेस की तरफ से दिग्विजय सिंह और बाकी दिग्गजों को उतारने पर bjp तंज कस रही है। पूर्व मंत्री भूपेंद्र सिंह ने कहा कि किसी का लड़ने का मन नहीं है, लेकिन आलाकमान का आदेश है, इसलिए नेता बिना मन से ही चुनाव मैदान में उतर रहे हैं।
कांग्रेस के बड़े नेता लड़ने से भाग रहे हैं, वो मना कर रहे हैं लगातार, और कांग्रेस उनको लड़ाने पे तुली हुई है। कांग्रेस को प्रत्याशी नहीं मिल रहे हैं। ऐसे में स्वाभाविक रूप से कोई 30 साल बाद वापस अपने घर में आ रहा है, आए ना दोबारा, आप जहाँ से लड़े थे भोपाल से, क्यों नहीं लड़ते हैं? जहाँ आपकी सीट है, जहाँ 10 साल आप मुख्यमंत्री थे, आओ, आपको कौन मना कर रहा है? लेकिन हर एक कोई भाग रहा अपने सुरक्षित मांद में। पहली बात तो लड़ने से मना कर रहा है, अगर लड़ने को कह भी रहे हैं तो और छोटी से छोटी जगह पे लड़ना चाहते हैं।
चाहे वो राजगढ़ से लड़ें, चाहे जहां से भी लड़ें, और कोई भी लड़े, इस समय कोई चुनौती नहीं है और ये खुद भी कोई नहीं लड़ना चाहते, इनको परिणाम मालूम है।
कांग्रेस ने दिग्विजय सिंह को राजगढ़, अरुण यादव को गुना, कांतिलाल भूरिया को झाबुआ और हिना कावरे को बालाघाट से उतारने की तैयारी कर ली है। दिग्विजय सिंह ने 2019 में भोपाल से चुनाव लड़ा था, लेकिन हार का सामना करना पड़ा था। राजगढ़ दिग्विजय सिंह का गढ़ रहा है और वो वहां से पहले भी सांसद रह चुके हैं। अब सवाल यह है कि क्या मोदी मैजिक और राममय माहौल में रण में राजा जीत का स्वाद चख पाएंगे?
रण में राजा, लेकिन रण में जब राजा होंगे, राजा मतलब दिग्विजय सिंह, और दिग्विजय सिंह एक ऐसे लीडर हैं जो हमेशा भारतीय जनता पार्टी के सामने मुश्किल बनते रहे। मुश्किल ये नहीं, मुश्किल अपने बयानों के जरिए, अपनी रणनीति के जरिए। लेकिन अब खबरें ऐसी है कि वो चुनाव लड़ने जा रहे हैं और यदि ऐसा होता है राजगढ़ में तो फिर रोडमल नागर के सामने, रोडमल सिंह के सामने बड़ी दिक्कत होने वाली है, क्योंकि ये मुकाबला अलग तरह का हो जाएगा। लेकिन इसको समझेंगे, पर वो पहले तीन सवाल जिसके इर्द गिर्द हम रहने वाले। क्या दिग्विजय के उतरने से कांग्रेस 24 की लड़ाई में मजबूत होगी? दिग्विजय के उतरने से bjp को कांग्रेस पर हमला बोलने का सीधा मौका मिलेगा? और तीसरा सवाल है, राजा के रण में उतरने से राजगढ़ का संग्राम सुर्खियों में आ जाएगा? तो ये वो तीन सवाल हैं जिन्हें लेकर हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि क्या दिग्विजय सिंह मैदान में उतरने जा रहे हैं, और यदि उतरता है तो फिर छिंदवाड़ा के बाद दूसरी सीट ऐसी होगी जो सबसे ज्यादा चर्चा में बनने वाली है। पर इसके पीछे bjp की रणनीति क्या होगी, कांग्रेस की क्या होगी, समझते आज यही हमारा मुद्दा है, रण में राजा। पहले उन मेहमानों से आपका परिचय करा दूं जो मेरे साथ जुड़ने वाले हैं। मेरे साथ है हमारे न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी, आपका बहुत स्वागत है। और साथ ही कांग्रेस से हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस वक्त फिरोज सिद्दीकी जी, प्रवक्ता है, बहुत आपका स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद।
और भारतीय जनता पार्टी के मेहमान जैसे ही जुड़ेंगे हम उनसे भी आपका परिचय कराएंगे। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं न्यूज हेड शरद द्विवेदी से बात करता हूं मैं। शरद जी, क्या कहेंगे, लंबे समय से ये चर्चा चल रही है कि इस बार कांग्रेस कई अपने सीनियर नेताओं को चुनाव मैदान में उतारने जा रही है और अब लगभग तस्वीरें साफ हो रही है कि दिग्विजय सिंह तो मैदान में होंगे और कोई होगा या नहीं। दिग्विजय सिंह जी को आपने बड़े अच्छे से कई बार कवर किया है, बहुत अच्छे से देखा है। दिग्विजय सिंह के मैदान में आने से क्या छिंदवाड़ा से ज्यादा महत्वपूर्ण राजगढ़ हो जाएगा?
देखिए, ये तो नहीं कहा जा सकता कि छिंदवाड़ा से ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाएगा, लेकिन छिंदवाड़ा के बराबर हो सकता है। और अगर ये लड़ाई बहुत दिलचस्प अंजाम तक पहुंचने की तरफ बढ़ती है और नतीजे भी दिलचस्प होते हैं, तो जाहिर तौर पर फिर ये छिंदवाड़ा से बेहिचक दिलचस्प हो सकता है, क्योंकि दिग्विजय सिंह एक ऐसे राजनेता हैं जो अपनी पूरी ताकत लगाते हैं और इस बार जहां ताकत लगाने का मौका उनको मिला है, ये उनका ही अपना क्षेत्र है जहां वो बीते करीब चार दशकों से भी ज़्यादा समय से अपनी राजनीतिक यात्रा को विस्तार देते रहे हैं। और उनके न सिर्फ वहाँ पर कांग्रेस में तो उनकी पकड़ गहरी मजबूत है ही, लेकिन उनको करीब से जानने वाले ये भी जानते हैं कि उनकी वहाँ भारतीय जनता पार्टी और संघ के जो नेता हैं उनमें भी एक अलग संबंधों की गहरी पैठ है और संघ और bjp से जुड़े लोग उनका बहुत सम्मान करते हैं और वो bjp और संघ से जुड़े लोगों का बहुत सम्मान करते हैं। रोडमल नागर जी अब ऐसा लग रहा है कि हालांकि वो संघ की पृष्ठभूमि से आते हैं और उनकी जीत के लिए संघ अब इसको और प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लेगा, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि रोडमल नागर जी का जो राजनीतिक अब तक का सफ़र है, दिग्विजय सिंह जी उस पर भारी नहीं पड़ते हैं तो कम से कम एक टक्कर होने की दिशा में ये चुनाव जाता हुआ दिख रहा है। हालांकि किस तरह की लहर होगी, किस तरह की चुनौतियां होंगी, ये नतीजों के तक हमें रुकना चाहिए, लेकिन दिग्विजय सिंह जी की मौजूदगी ने राजगढ़ के चुनावी समीकरण को बहुत दिलचस्प बना दिया। मनोज।
शरद जी, एक बात और, जैसा हम, मैं आपसे कह भी रहा था कि लगातार ये बात कही जाती रही थी कांग्रेस की तरफ से कि इस बार देखिए, इस बार 2019 से अलग चुनाव है 2024 का। भारतीय जनता पार्टी ये मानकर चल रही है कि प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा है और मोदी के चेहरे पर सवार होकर हम 400 का पार का जो नारा दिया, लेकिन दिग्विजय सिंह जैसे लीडर हो या अरुण यादव गुना से जैसी चर्चाएं हैं, ये जो रणनीति है कांग्रेस की, क्या आपको लग रहा है कि ये एक अलग तरह की रणनीति है और जितना आसानी से भारतीय जनता पार्टी 2024 के चुनाव को मध्य प्रदेश में देख रही, थोड़ा सा मुश्किल बनेगा?
देखिए, इसके सबसे बड़ा फायदा तो ये है मनोज कि कार्यकर्ता जो घर बैठ गया है एक, एक सौ तिरसठ का जनादेश आने के बाद मध्य प्रदेश में, उस कार्यकर्ता को ये मोटिवेशन मिलेगा, क्योंकि दिग्विजय सिंह जी, कांतिलाल भूरिया, अरुण यादव जी की अपनी फैन फॉलोइंग है कार्यकर्ताओं के बीच में भी और स्थानीय जहां से वो आते हैं, राजगढ़ से, झाबुआ से या गुना में जिस तरह यादव बहुल समाज है वहां पर।
जी।
तो पहला फायदा ये मिलेगा कि कार्यकर्ता मोटिवेशन के साथ चुनाव के काम में जुटेगा। तीनों नेता रिसोर्सफुल हैं फाइनेंशियली भी, वो उनके सामने ये संकट नहीं है, क्योंकि जब कांग्रेस कराह रही है इस बात को लेकर के अकाउंट फ्रीज कर दिए जाते हैं, चुनाव लड़ने के लिए हमारी व्यवस्था, हमारे संसाधन रोक लिए जाते हैं, तो वहां कम से कम उसके लिए राहत की बात है कि छिंदवाड़ा, राजगढ़, झाबुआ और गुना, यहाँ उसके सामने ये चिंता नहीं कि ये नेता चुनाव कैसे लड़ेंगे या इनको पार्टी फंड नहीं दे पा रही है, they can mobilise their own resources.
जी। हम्म,
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और तीसरी बात है कि बिल्कुल ठीक है, अरुण यादव चुनाव हारने के लिए नहीं लड़ेंगे, कांतिलाल भूरिया हारने के लिए नहीं लड़ेंगे, दिग्विजय सिंह हारने के लिए नहीं लड़ेंगे, नकुलनाथ जी हारने के लिए नहीं लड़ेंगे। तो जो बात आप बार बार कहते रहे हैं कि पाने के लिए है, खोने के लिए कुछ नहीं।
बिल्कुल आपने ठीक कहा। और अब मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के मेहमान भी जुड़ गए, डॉक्टर दुर्गेश केसवानी जी। दुर्गेश जी, आपका बहुत स्वागत है और साथ ही फिरोज जी तो जुड़े हुए। दुर्गेश जी, आपसे ही पहला सवाल मेरा, अब ये तस्वीर लगभग साफ हो चली है, जैसा शरद जी भी कह रहे थे कि मुकाबला रोचक हो जाएगा यदि दिग्विजय सिंह चुनाव मैदान में होते हैं, अरुण यादव चुनाव मैदान में होते हैं। और दिग्विजय सिंह वही है, आपको याद होगा शिवराज सिंह चौहान भी वहां से चुनाव मैदान में थे, लेकिन हार का सामना शिवराज जी को करना पड़ा था। दिग्विजय सिंह चुनाव जीतने में कामयाब रहे थे और उस क्षेत्र में तो उनका खासा वर्चस्व है, खासकर राजगढ़। और जब एक बड़ा नेता चुनाव लड़ता है तो एक नहीं कई स्थानों को प्रभावित करता है। चुनौती बड़ी होगी आपके साथ।
देखिए मनोज जी, आदरणीय शरद जी वरिष्ठ पत्रकार हैं और निश्चित रूप से राजनीति पर अपनी पैनी नज़र भी रखते हैं वो। और उन्होंने एक बात यह भी सही कही कि जो भी चुनाव लड़ेगा वो हारने के लिए नहीं लड़ेगा। निश्चित ही कोई भी हारने के लिए नहीं लड़ता है, हर आदमी जीतने के लिए लड़ता है। पर जब दो लोग लड़ते हैं तो एक जीतता है, एक हारता है। और निश्चित रूप से जो जीत वाला हिस्सा है वो हमारे इसमें आने वाला है, हमारे, हमारी झोली में वो इसलिए गिरने वाला है कि हम सतत जनता के बीच में, हम सतत जनता के काम करते आ रहे हैं। आप देखेंगे कि मनोज जी, अ, 2003 से जो जनता ने हम पे आशीर्वाद देना शुरू किया है, आज 20 सालों से वो सतत हमको आशीर्वाद देती आ रही है। और, अ, जो अब इससे पूर्व में जब lok sabha chunav हुए थे 19 में, तो उसमें भी हमें मध्य प्रदेश में 28 सीटें जनता ने आशीर्वाद स्वरूप में दी थी। और इस बार हम अपने होमवर्क को और अच्छा करके और, और हम अपने बूथ को मजबूत करते हुए माननीय प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा जी के नेतृत्व में हम निश्चित रूप से 29 की 29 सीटों पर विजयशील बनेंगे।
नहीं, लेकिन आपका, आपका जो होमवर्क, आपका जो होमवर्क है, आपका होमवर्क 29वीं सीट पर ज़्यादा चल रहा है, लेकिन बीच में अब इस तरह के जो स्पीड ब्रेकर आने वाले हैं जिसमें दिग्विजय सिंह जी भी दिखाई दे सकते हैं, अरुण यादव भी दिखाई दे सकते हैं, तो फिर एक नई रणनीति के साथ भी बढ़ना पड़ेगा।
देखिए, निश्चित रूप से, निश्चित रूप से दिग्विजय सिंह जी दिखने वाले हैं। और दिग्विजय सिंह जी ने जब भोपाल में 19 देखा था तो प्रदेश की जनता ने देश की, अ, भावनाओं की कद्र करते हुए उनको 3.5 लाख वोटों से हराने का काम किया था। इस बार मैं समझता हूं कि वो आंकड़ा, अ, जो मौका वहां की जनता को मिलने वाला है, निश्चित रूप से देश की भावनाओं की वो जनता भी कद्र करेगी और देश की भावनाओं के, अ, कद्र करते हुए दिग्विजय सिंह जी को 5 लाख से ज़्यादा वोटों से घर बिठाने का काम करेगी।
हम्म जी फिरोज सिद्दीकी जी, आपसे समझना चाहूंगा मैं, अब ये तो दिख ही रहा है कि दिग्विजय सिंह चुनाव लड़ने जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने मंच से खुद मान लिया है और जो खबरें आ रही, लेकिन है क्या, क्या इस बार की रणनीति 2019 से कुछ अलग है और एक मैसेज देना चाहते कि एक भले भारतीय जनता पार्टी लेकर आ गई, पर वरिष्ठ नेताओं को चुनाव मैदान में उतार कर हम कार्यकर्ताओं को संबल भी देना चाहते हैं और ऊर्जा के साथ आगे भी बढ़ना चाहते हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अपने अपने तरीके हैं, अपनी अपनी बातें हैं, ये तो एक नैरेटिव बनाने का काम करते आए हैं और बिना बात की बेफिजूल की बातें करते हैं।
हम्म
ये बताइए कि ये राष्ट्रीय चुनाव है तो राष्ट्रीय चुनाव में राष्ट्रीय नेता चुनाव नहीं लड़ेंगे तो कौन लड़ेगा?
हम्म
सवाल ये है। शिवराज सिंह जी लड़ रहे हैं या नहीं लड़ रहे हैं चुनाव? क्यों लड़ रहे हैं शिवराज सिंह जी? उनको तो नहीं लड़ना चाहिए, वो तो विधायक है बुदनी से।
तो इसका क्या मतलब, क्या भारतीय जनता पार्टी डरी हुई है? हम तो यही समझे कि भारतीय ये सांसद हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, फिर इनको क्यों गुना से चुनाव लड़ाया जा रहा है? तो कांग्रेस भी अगर चुनाव लड़ा रही है दिग्विजय सिंह जी को, तो दिग्विजय सिंह जी के पास बहुत सारी उपलब्धियां हैं। Gas authority of India limited GAIL, वहाँ का कारखाना वो दिग्विजय सिंह जी की देन है। एनएफएल का कारखाना दिग्विजय सिंह जी की देन है। आज जो संतरा और वहाँ का जो किसानों को संतरा और जो वहाँ धनिया होता है वो उसके पायलट प्रोजेक्ट दिग्विजय सिंह जी ने चालू किए।
जी।
कितने सारे उन्होंने वहाँ रोजगार के आयाम चालू किए दिग्विजय सिंह जी ने। पीलूखेड़ी का इंडस्ट्रियल एरिया दिग्विजय सिंह जी का है। भाई बताएं कि, कि हवा में वोट मिलता है क्या? कोई तीन उपलब्धियां बताएं रोडमल नागर की,
हम्म।
मैं मैं बता देता
बता दीजिए, बता दीजिए,
कोई तीन काम कर दिया है?
हूँ, मैं मैं बता देता हूँ, मैं बता देता हूँ।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, फिर मैं शरद जी के पास। जी
बताइए।
आप आपने यह नहीं बताया कि दिग्विजय सिंह जी जब मुख्यमंत्री थे तो आठ बजे सड़कों पर सीटी बजना शुरू हो जाती थी कि अंधकार होने वाला है, आप लोग अपने घर चलिए।
बता दीजिए।
चलिए आप देख लीजिए।
ये दिग्विजय सिंह जी की उपलब्धि है। प्रदेश को बंटाधार करने का काम अगर किसी ने किया तो वो श्रीमान दिग्विजय सिंह जी ने किया। और मुझे नहीं लगता है कि जो एक ही उद्योग उन्होंने पनपाने का काम किया। आप पीलू खेड़ी तो चले गए, पर मध्य प्रदेश में अगर इन्वर्टर उद्योग किसी ने देने का काम किया तो दिग्विजय सिंह जी ने किया। और उनको तो पूरा विश्व बंटाधार के रूप में जानता है। आप आ जाइए अब मैदान में आके, हमारे रोडमल नागर जी उनके
नहीं
अब अब
साथ हैं।
ले, लेकिन दुर्गे
आप आप अरे अरे उपलब्धि
हाँ तो बता, अब बता, अब बताओ उनकी उपलब्धि बताओ। नंबर वन
जी जी जी
उपलब्धि सब बताना चाह रहा हूं मैं।
बताओ, हाँ बताओ नंबर वन,
प्रदेश का सर्वांगीण विकास में पूरे सांसदों का हाथ होता है, देश के विकास में सांसदों का हाथ होता है।
हम्म जी
नंबर टू
दुर्गेश जी, दुर्गेश जी,
नंबर टू ये कि हा, हा, जी
ना
दुर्गेश जी, दुर्गेश जी,
जी
ना नंबर वन पता है, ना
मैं मैं लौटूंगा। जी
सब
नंबर टू पता है,
जी
मालूम है मेरे को।
नंबर थ्री
हमें हमें
मैं लौट,
पता है। अब अरे एक एक स्पेसिफिक बताओ, बताओ बताओ,
अपने हमें अपने हमें अपने दल का स्पेसिफिक, पूरा स्पेसिफिक
मैं लौट,
एक स्पेसिफिक बात बताओ कि ये
ही है। ये ये भी ये भी ये भी
बा,
रोडमल नागर की ये
बड़ी बात है कि जो आदमी
बात तो जी,
उपलब्धि है,
10 साल तक मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री रहा, आज वो अपने क्षेत्र में कहीं काम करने लायक नहीं है, वो किसी के
लेकिन
लेकिन आपके
किसी की बात
राजगढ़ का रिकॉर्ड,
पास रोडमल नागर की
करने लायक।
लेकिन राजगढ़ का रिकॉर्ड, लेकिन राजगढ़ का रिकॉर्ड ये कहता है कि वो चुनाव नहीं हारे, वो चुनाव जीतते हैं।
उपलब्धि नहीं है। हाँ
देखिए, रिकॉर्ड बनते ही ध्वस्त होने के लिए अब ये रिकॉर्ड
ठीक है, चलिए
ये अब आ जाइए।
भी ये रिकॉर्ड भी ध्वस्त होने वाला है। क्यों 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 चिंता कर रहे हैं?
अब अब
हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी
अरे तो
चलिए, मैं शरद
क्या,
आपको क्या
मैं शरद जी से
आने वाला
तकलीफ है, क्यों
समय लेता हूं,
समय सब आ
नहीं बता पाए आप
मैं लौटता हूं।
जाएगा, सब बताएंगे।
रोडमल नागर की एक उपलब्धि?
अरे हमने तो अनेकों अनेक काम किए हैं, एक काम नहीं है।
अरे ये ये अपने प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा की
ठीक,
चाहे चाहे लाडली लाडली बहना की
नहीं बता सकते। अरे
मैं लौटता हूं।
बात कर लो, हर योजना हर योजना सरकार की होती है और सरकार के साथ
लाडली छोड़िए, हम तो सांसद के ने क्या काम किया ये बताओ। अब वो
चलिए फिरोज जी, दुर्गेश जी,
सांसद काम
सांसद ने क्या
मैं
करने का
काम किया ये
लौट रहा हूं,
काम करते।
बताओ हमको।
अगले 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 राउंड में लौटता हूं, अगले राउंड में लौट,
आप तो ये बताओ दिग्विजय सिंह जी ने क्या अंधकार को प्रदेश को
अब आप देखिए, अब मैं अब
अगले अभी
अंधकार किया नहीं किया,
मैं अंधकार पे जवाब दूं,
बहुत पर्याप्त।
ये बताइए आप
अब मैं
मैं शरद जी, मैं शरद जी
आके।
अंधकार पे जवाब दूं।
से, मैं शरद जी से प्रतिक्रिया ले लेता हूं, लौट रहा हूं, बहुत समय है मेरे पास अभी, आज पर्याप्त समय, और मुझे पता है कि जब दिग्विजय सिंह का नाम आया है तो bjp क्या करने वाली और आप क्या करने वाले। शरद जी वही बात है, फिर वही पुराने मुद्दे याद आ जाएंगे, फिर वही पुरानी बात चल पड़ेगी, लेकिन दिग्विजय सिंह एक ऐसे लीडर तो है जो भारतीय जनता पार्टी को सोचने को मजबूर करते हैं। दिग्विजय सिंह ऐसे लीडर है जो राघवगढ़ और बात करें राजगढ़ की तो वहां से चुनाव तो नहीं हारते हैं।
बिल्कुल मनोज, देखिए यही सबसे अहम सवाल है कि पिछली बार 2019 में दिग्विजय सिंह जी को चुनौती उस भोपाल लोकसभा सीट पे मिली थी जहां जहां तक मुझे ध्यान है बीते चार दशकों से भारतीय जनता पार्टी का एक तरह से किला है ये सीट। पहले पूर्व मुख्य सचिव सुशील चंद्र वर्मा जी, उसके बाद थोड़ा सा समय उमा भारती जी का रहा कार्यकाल, फिर कैलाश जोशी जी रहे जहां तक मुझे याद है दो टर्म, और आलोक संजर जी।
जी जी
और निश्चित तौर पर इस सीट पे दिग्विजय सिंह जी का जादू नहीं चल सकता था। लेकिन अगर गुना में आप ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात करेंगे, छिंदवाड़ा में कमलनाथ जी, नकुलनाथ की बात करेंगे, और अगर आप राजगढ़ गुना में बात करेंगे एकदम सटे हुए क्षेत्र में दिग्विजय सिंह और जयवर्धन सिंह की, तो निश्चित तौर पर आप कितनी भी टफ चुनौती दे सकते हैं वहां, लेकिन फिर भी आप ये नहीं कह सकते कि हमारी एक तरफा जीत होगी। आप जय जयवर्धन जी को दस हजार से कम वोटों के अंतर से जीतने में कामयाब, छः या साढ़े छः हजार मतों से जीतने की तरफ ले आए, लेकिन जीते जयवर्धन ही है। नकुलनाथ ही पिछला चुनाव जीते, भले ही वो छत्तीस सैंतीस हजार से जीते। तो अब दिग्विजय सिंह जी का एडवांटेज ये है कि उनको उन्हीं का बैटल ग्राउंड मिला है।
हम्म
देखिए इसके बड़े फायदे हैं, जिसको हम कहते हैं ना कि होम ग्राउंड पर खेलने का फायदा मिलेगा विराट कोहली को, सचिन तेंदुलकर को। आप अपने होम ग्राउंड पे बैटिंग करने उतरे हो, जहां की सारी प्लेइंग कंडीशंस आपको मालूम है, आप वहां इन्फ्लुएंस भी कर सकते हो। तो ये बहुत दिलचस्प है और ये कांग्रेस की एक अच्छी रणनीति तो है मनोज।
बिल्कुल। ये फिरोज जी, मैं आपसे समझना चाहूंगा कि आखिर ये कहां से, बीच में ये भी कहा जाता रहा कि लोग चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं। अभी भी हम मुख्यमंत्री को सुन रहे थे, भूपेंद्र सिंह को सुन रहे थे, वो कह रहे हैं कि जबरन आप लोग चुनाव लड़ाना चाहते हैं, चुनाव लड़ना नहीं चाह रहे। और देखिए आपकी जो सूची में देरी हो रही, भले आप ये कह रहे हो कि दिग्विजय सिंह जी चुनाव मैदान में आने वाले, उन्होंने तो मंच से कह भी दिया, जिस पर हम चर्चा भी कर रहे हैं, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि सूची में देरी होने के पीछे क्या यही वजह है कि दिग्विजय सिंह जैसे और लीडर चुनाव मैदान में आ जाए?
देखिए, किसी भी सूची में देरी और देरी नहीं हो रही है, ये एक सतत प्रक्रिया चलती रहती। इनकी भी उत्तर प्रदेश की 50 परसेंट से ज़्यादा सीटें घोषित नहीं हुई भारतीय जनता पार्टी की, एक बात।
हम्म
दूसरी बात, ये जो आ, ये है ना कि ये हम ही जीतेंगे, ये जो घमंड है भारतीय जनता पार्टी का। अब ये बड़े भाई तीन उपलब्धियां रोडमल नागर की बता नहीं पाए। क्या उन्होंने,
अरे मैंने सब बताने
सुन सुन लीजिए
अरे रुकिए रुकिए
के लिए
दुर्गे दुर्गे सुन लीजिए जी जी मैं ले रहा हूं।
रुकिए रुकिए, क्या उन्होंने संतरे के किसानों के लिए पूरा संतरा टूट टूट के गिर गया, क्या उनके लिए काम किया?
हम्म
जो धनिए का किसान है, जो सबसे बेहतर धनिया होता है उस इलाके में, उस धनिए के एक्सपोर्ट के लिए काम किया? क्या उन्होंने राजगढ़ के कोऑपरेटिव बैंक के लिए काम किया? क्या उन्होंने कोई बड़ी इंडस्ट्री वहां लेके आए जिससे बेरोजगारों को रोजगार मिलता? क्या उन्होंने किसानों के मुद्दे जो है संसद में उठाए? जो सांसद घर में सो रहा है और उन्होंने कहा कि वो सांसद की चेहरे पे, मोदी के चेहरे पे जनता हमको वोट दे देगी और जनता जो है दिग्विजय सिंह जी को हरा देगी। दिग्विजय सिंह जी का सतत संपर्क है उस राजगढ़ की जनता से। और अभी आप चुनाव में आइए और देखिए कि दिग्विजय सिंह जी जितनी लीड भाजपा बनाएगी वो अकेला राघोगढ़ खत्म कर देगा और बाकी की सीट बाकी की सीटों पे हम जी
नहीं, लेकिन रा, राघवगढ़ में राघवगढ़ में तो अभी
एक
वैसे ही जीत जाएंगे।
आपकी राघवगढ़ में अभी लीड खत्म हुई आपकी, अभी
एक सेकंड मनोज जी,
अरे आप अभी आप इस चुनाव में इस चुनाव में देखिएगा
अभी अभी इसी चुनाव में राघवगढ़ की लीड खत्म।
मनोज जी,
ना, इस
जी
मनोज जी, ये जिस
चुनाव में देखिएगा,
जी हम्म
लीड की बात कर रहे हैं, दिग्विजय सिंह जी को लीड इसलिए नहीं मिलेगी कि उनको जाकिर नायक में शांति का दूत और
आप देखिए।
सर
हिंदुओं में
अब मैंने
सर
आतंकवाद दिखता है।
कहा ना विकास
अरे
मुद्दा मुद्दा जी
पे चुनाव नहीं है,
विकास पे आप विकास किया
जी
हिंदू
क्या है?
जी जी
देश में कांग्रेस ने विकास किया होता तो हम निश्चित रूप से विकास पे चर्चा करते।
मुस्लिम हिंदू मुस्लिम एक ही बात है इनके पास, हिंदू हिंदू मुस्लिम हिंदू हम तो कह रहे हैं ना आप अपने अपने सांसद की हमको दो उपलब्धि बता दीजिए भैया, इनको ग्रेस दे दो,
हिंदू मुस्लिम, हमने कहा था, हमने कहा था दिग्विजय सिंह जी को कि, कि खरगोन की, खरगोन की मस्जिद का
जी
एक बता दो,
फोटो लगाने का काम करो।
फिरोज जी फिरोज जी मैं आप आप
अच्छा एक बता दो, ए, एक बताओ आप।
खरगोन, खरगोन की बात कर लेते आप, खरगोन के उसमें। अरे मैं तो दिग्विजय सिंह की बात कर रहा हूं, जो विषय है हम तो उसी बात पे बात कर रहे हैं, पर आप तो इधर उधर की बात करोगे।
अरे नहीं, आप अपने आप अपनी पार्टी की बात बताओ ना। हमने तो दिग्विजय सिंह जी की इतनी सारी उपलब्धियां दिखा दी कि एनएफएल का कारखाना उनकी then है, गेल उनकी देन है, ठीक है, है ना, और एक एक पावर प्लांट भारतीय जनता पार्टी के हक में नहीं है।
अरे आप तो ये बताओ कि दिग्विजय सिंह जी क्यों दिशा के विपरीत चलने का काम करते हैं? इन्वर्टर, इन्वर्टर कारखाना, इन्वर्टरों का कारखाना सिर्फ उनकी then है, बाकी तो, बाकी तो बिजली उनके समय में कभी-कभी आती थी, आज तो कभी-कभी जाती है।
नहीं नहीं ए, एक चीज ए, ए, एक एक फिरोज जी दुर्गेश जी दुर् दुर्गेश जी एक चीज तो आप मान रहे हैं कि इन्वर्टर का कारखाना उन्होंने लगाया, आपने मान लिया, तो मतलब बात तो विकास के मुद्दों पर चली जाएगी।
ये परिवर्तन कर
जिस विकास के मुद्दे पर आप उनको बंटाधार और ये सब कहते रहे, यदि दिग्विजय सिंह राजगढ़ में होते हैं तो फिर बना, बताना तो आपको ही पड़ेगा कि आपने क्या किया।
देखिए, देखिए, नहीं नहीं, आप, आप देखिए मनोज जी, इस तरह से अगर इन्वर्टर के कारखाने को, इन्वर्टर के, नहीं नहीं, कोई गूगल, आ, ये, ये सब आप ही, आप ही कर रहे हो सब चीजें, वो सब आप करोगे, पर
वो गूगल देख चुके हैं, उसमें गूगल भी कह रहा है ये सांसद घर में सोते थे रोड बन लगा, वो गूगल देखने के बाद बता रहे
सुन
इन्वर्टर के का,
सांसद जो थे घर में
लीजिए सुन लीजिए
इन्वर्टर ये
सोया करते थे।
सुन लीजिए फिरोज जी सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए।
इसलिए विचलित हो रहे हैं, इसलिए विचलित हो रहे हैं, इसलिए ये आ, आप इन्वर्टर के कारखाने को अगर विकास मानते हैं तो ऐसा विकास आपको मुबारक हो। आप अगर इस चीज को 8 बजे शहर भर में विजिल बजाने के और अंधकार पे, पे फैलाने का काम करते हो तो ये आपको मुबारक हो ऐसा विकास।
आ, एक पावर प्लांट का नाम बताओ ना, आपने कौन सा लगाया है?
आप, आप, अरे हमने, हमने जो किया है वो जनता, जनता, अरे हम तो जनता
वीर सिंह पुरपाली दिग्विजय सिंह जी की देन
चलिए
के
है,
चलिए
जवाबदेही हैं,
सारणी
मैं लौटता हूं
आपके हम जवाबदार नहीं हैं, हम जनता के जवाबदार हैं।
दिग्विजय सिंह जी की देन है, तो आप बताइए तो मुझे।
जनता हमें क्यों 2003 से 3 से हमें आशीर्वाद देती आ रही है, क्यों हमें
अरे आप हमको ही भाई हमको सुनना है,
दुर्गेश जी,
2008 में आशीर्वाद दिया, क्यों हमें 2013 में विकास
विकास पे बात मत करो।
चलिए समझ आ जाएगा ना।
इनका इनका जो विकास का तोता है ये ऐसे मंच से बोलता है या इनसे सवाल मत करो।
के मुद्दों पर ही दिया? आपका तो विकास से कोई मतलब ही नहीं है। हिंदू मुस्लिम करना आपको करना है, दिग्विजय सिंह जी को हिंदू मुस्लिम करना है, तुष्टिकरण की राजनीति दिग्विजय सिंह को करना है,
चलिए मैं शरद जी से
दिग्विजय सिंह जी सामाजिक न्याय के सबसे बड़े पैरोकार हैं, यह उनकी खूबी है दिग्विजय
खरगोन के, खरगोन में मस्जिद के फोटो पे भगवा, भगवा अगर लगा देंगे, अरे कोई पैरवी
चलिए मैं समझता हूं,
सिंह जी की। वो सामाजिक न्याय
नहीं, कहीं कोई हिंदुत्व नहीं है।
मैं मैं ये बात
अगर, अगर राम मंदिर के, राम मंदिर के समय पर प्रश्न चिन्ह लगाना है तो दिग्विजय सिंह को
के सबसे बड़े पैरोकार हैं दिग्विजय सिंह जी।
मैं समझ रहा हूं कि
लगाना है।
दिग्विजय सिंह जी
दिग्विजय सिंह का नाम आने से ये बहस तो ऐसी ही होने वाली आने वाले दिनों में, मैं समझ रहा हूं, क्योंकि दिग्विजय सिंह का मुद्दा आपको मिलेगा। शरद जी, और यही सवाल मेरा आपसे है, यदि दिग्विजय सिंह सामने होते हैं तो जैसा हम कह रहे थे विकास के मुद्दों पर तो चर्चा होगी, लेकिन दूसरे अदर्स मुद्दे जैसे हाल ही में भोजशाला का मुद्दा अब चल पड़ा है, आज ही ताजा मामला है जिसको लेकर दिग्विजय सिंह जी ने फिर अपनी बात कही है कि चुनाव के समय इन सब चीज़ों की क्यों जरूरत पड़ती, तो क्या इन सब चीज़ों से बचने की भी जरूरत होगी? क्योंकि बात सनातन पर भी जाएगी, बात हिंदुत्व पर भी जाएगी, बात बाकी अदर्स जो मुद्दे उन पर भी जाएगी।
देखिए, दिग्विजय सिंह अपनी शैली के राजनेता हैं, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। इसीलिए bjp उनकी तरफ बराबर टकटकी लगाकर निगाह देखती रहती है कि उनकी तरफ से कोई कमज़ोर बॉल मिल जाए उसको। जैसे अभी राहुल जी का एक वक्तव्य मिल गया शक्ति वाला, जिसको bjp, क्योंकि bjp इतनी चतुराई से कांग्रेस के नेताओं के बयानों पर निरंतर गौर करती है और इस पर बहुत ध्यान देना होगा कांग्रेस के नेताओं को, न सिर्फ राहुल जी को बल्कि दिग्विजय सिंह जी को, क्योंकि भोपाल से ज़्यादा दूर नहीं है राजगढ़।
हम्म।
और अगर सनातन परंपरा, राम मंदिर या फिर और जो तमाम मसले हैं उन पर अगर कोई भी लूज बॉल मिली bjp को दिग्विजय सिंह जी की तरफ से, तो वो पार्टी के लिए चुनौतियां बढ़ाएगी। भले ही उसका राजगढ़ संसदीय क्षेत्र के नतीजों पर उतना इम्पैक्ट नहीं हो, लेकिन मध्य प्रदेश की सीटों पर और दूसरी सीटों पर उसके इम्पैक्ट से तो कांग्रेस के लिए ये बहुत बड़ी चुनौती है कि वो उन तीखे प्रश्नों के सवाल भी दे कि अयोध्या में क्यों नहीं गए कांग्रेस के दिग्गज नेता। दिग्विजय सिंह जी के लिए ये मौका है कि वो जवाब दे सकते हैं। अब निरंतर ये डेढ़ महीने का समय उनके लिए उन सारे चुभते हुए सवालों का रैशनल तरीके से जवाब देने का उनके पास एक मौका है। वो इसको अपॉर्चुनिटी भी बना सकते हैं और आपदा भी बना सकते हैं। जी।
लेकिन इसमें शरद जी क्या एक चुनौती ये भी दिखाई देती है भारतीय जनता पार्टी के लिए भी, क्योंकि दिग्विजय सिंह जैसे चेहरे आते हैं तो जिस सीट की हम बात करते रहे, अभी तक हम छिंदवाड़ा और बाकी सीटों की बात करते रहे, क्या आगे चलकर ये चुनाव जिस तरह जाएगा, जिस तरह दिखाई दे रहा, क्या 19 से अलग हो जाएगा 24 का चुनाव?
देखिए, निश्चित तौर पर अगर आप राजगढ़ सीट की बात करेंगे तो मैं छिंदवाड़ा के बाद इस सीट को लेकर मैं बहुत क्यूरियस हूँ कि यहाँ का नतीजा क्या होता है, क्योंकि ये दिग्विजय सिंह के, मैं फिर कहूँगा कि दिग्विजय सिंह का प्रभाव यानी कि एक ऑलराउंडर प्रभाव है राजगढ़ सीट पर उनका, और इसीलिए ढके छुपे शब्दों में bjp के नेता कह रहे हैं कि हमें कैंडिडेट पर वहां विचार करना चाहिए और पुनर्विचार के बाद हमें रोडमल नागर जी भले ही एक मजबूत कैंडिडेट संघ की पृष्ठभूमि से हो सकते हैं, लेकिन वहां दिग्विजय सिंह का मुकाबला करने के लिए, क्योंकि पिछली बार आप याद कीजिए हिंदुत्व का चेहरा थी प्रज्ञा भारती और तत्कालीन परिस्थितियों के अनुरूप एक फिट चेहरा थी वहां, तो रोडमल नागर जी फिर भी एक स्थानीय प्रभाव वाले राजनेता हैं जो उस रीजन में प्रभाव रखते हैं।
जी। जी जी
दिग्विजय सिंह के आने से ये प्रभाव राष्ट्रीय हो गया।
बिल्कुल शरद जी, और ये देखना भी पड़ेगा कि आखिर प्रभाव कितना दिखाई देता है दिग्विजय सिंह का, क्योंकि मुद्दे कई ऐसे आएंगे जिन मुद्दों का जिक्र हम बार-बार कर रहे हैं और वही मुद्दे उनके लिए भी चुनौती बनेंगे। और आगे चलकर दिग्विजय सिंह जिस तरह से लोगों को अटैच है या लोगों के साथ, खासकर राजगढ़ के लोगों के साथ अटैच है, वो bjp के लिए भी चुनौती बनेंगे। बहुत धन्यवाद आपका, आप मेरे साथ जुड़े, शरद द्विवेदी जी, फिरोज सिद्दीकी जी और साथ ही डॉक्टर दुर्गेश केसवानी जी। लेकिन मध्य प्रदेश का चुनाव, खासकर लोकसभा की जो 29 सीटों की बात भारतीय जनता पार्टी कर रही है, 2019 में 28 सीटें जीतने में कामयाब रही। लेकिन ऐसा होता है कि दिग्विजय सिंह, अरुण यादव जैसे लोग मैदान में नजर आएंगे तो हमें लगता है फिर चुनाव बड़ा दिलचस्प होने वाला है। और इसीलिए कहा जाएगा कि 19 से कुछ अलग होगा 24 का चुनाव। तो मुझे दीजिए इजाजत, बने रहिए बंसल न्यूज पर। आगे देखिए छत्तीसगढ़ aaj ka mudda, कहां लटकी लिस्ट, सहयोगी जय शर्मा के साथ।